प्रीवेटिंग फंक्शन अनंत अंबानी और राधिका का लेकिन सारी लाइम लाइट ले गई अराध्या फंक्शन में जब अराध्या का नया लुक सामने आया तो वहां मौजूद सभी सितारों का दिमाग घुमा दिया लोग ऐसा कि दोबारा देखे बिना रहा न जाए बच्चन को भी देखा गया था हाला कि बच्चन परिवार प्री वेडिंग फंक्शन के आखरी दिन यानि तीन मार्च को ही रिलाइंस ग्रीन के बंतारा पहुचे थे जहां महा आर्थी के भव्य आयोजन होने के बाद हस्ताक्षर सरेमनी अटेंड करके वो वापस लोग कहने लगें जैसी मा वैसी बेटी मा कवीन है तो बेटी प्रिंसेस जी इस दौरान वो ना केबल काफी जादर मैच्योर लग रही थी बलकि उनका फैशन एंड स्टाइल भी इवाल्व होता दिख रहा था लेकिन इस फंक्षन में जो लुक सामने आया उससे ये साफ जाहिर था कि अराध्या मा और बुआ दोनों को खूफसूरती में पीछे छोड़ सकती है सबसे पहले बच्चन परिवार की बहुरानी एश्वेरा राय की बात करें तो उन्होंने अपने फेवरेट कलर को पिक करते हुबे अपने लिए वाइट कलर का अनारकली चुना था जो शायद मनीश मलोतरा का कलेक्शन था वही आराध्या बच्चन की बुआ श्वेता बच्चन ने अपने लिए अबुजानी संदीप खोसला के कलेक्शन से सिल्क के कपड़े से तयार पेहत फूफसूरत सलवार सूट चुना था वही नव्या नविली नंदा ने भी डिजाइनर अबुजानी संदीप खोसला को चुना था नव्या ने इस दौरान सुर्ख लाल रंग का लहंगा पैना था जिसमें वो काफी प्यारी लग रही थी ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि बच्चन परिवार की एक-एक महिला प्रेडिशनल इंदियन आउटफिट्स में बहुत ही जादा ग्रेसफुल लग रही थी वेल ये सब तो अच्छी लग ही रही थी पर जिसने किया सब को क्रेजी वो थी अराध्या बच्चन जी उनके लुक को देख कर वहां मौझूद सभी लोगों के मुझ से बस एक ही शब निकला वाओ अराध्या की इसी लुक ने हर किसी से लाइम लाइट अपनी तरफ खीच ली अराध्या बच्चन ने इस दौरान ब्लश पिंक एंड वाइट कलर का अनारकली सूट पहना था अपने लुक को कमप्लीट करने के लिए अराध्या ने एक साइड में दुपटा पिनप किया हुआ था जिसके साथ हाथ में फरवाला बैग भी लिया हुआ था साथ में मिनिमल मेकप उन्होंने माथे पर बिंदी लगाई थी जिसके साथ लिप्स के लिए ग्लॉसी रेड कलर पिक किया था मालों को स्टाइल भी बिलकुल अलग था बेबी लुक नहीं बलकि यंग गल के लुक में अराध्या दिखी सभी स्टार किट्स पर भारी पढ़ती दिखी बस किसी की नजर न लग जाए ने तो अब आप समझें आखिर क्यों एश्वरे आराध्या को रखती है यूँ पैस से दूर ठीक भी है अभी से अगर बेटी को लाइम लाइट का जसका लग गया तो पढ़ाई पर कैसे ध्यान दिया जाएगा इसलिए आश्वरे पहले पढ़ाई पर फोकस करती है फिर ग्लैमर वर्ल्ड को तबज्यो देती है सही भी है आश अभी से ध्यान नहीं देंगी तो बेटी भी बागी स्टार किट्स की तरह चटी या बारवी पास ही कहलाएंगी वैसे आपको कैसी लगी स्टोरी कमेंट करके जरूर बताईए बाकि ऐसे ही लेटस्ट नियूस से अपडेटर रहने के लिए सबस्क्राइब करें श्रेश्ट भारत को श्रेश्ट भारत पर ख़बरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रीष्ट फार्थ